हेलो फ्रेंड्स, आज मैं पढ़ने पढ़ाने वाली हूँ आपको umask value. Umask value क्या होती है? कभी आपने सोचा है कि जब आप कोई फ़ाइल या फोल्डर बनाते हैं linux पर तो उस पर एक परमिशन मिलती है, बाय डिफ़ॉल्ट एक परमिशन मिलती है। अगर आप यूज़र से बना के देखें तो यूज़र से परमिशन अलग मिलती है, और अगर रूट से बना के देखें तो रूट से परमिशन अलग मिलती है। तो ये परमिशंस कैसे डिसाइड होती है वो मैं आज आपको बताने वाली हूँ। सबसे पहले मैं आपको एक फ़ाइल और फोल्डर बना के दिखाती हूँ कि उस पर परमिशन क्या मिल रही है रूट से और फोल्डर से, यूज़र से। सी डी स्लैश करके सबसे पहले स्लैश में जाते हैं। अभी मैं रूट से लॉगिन हूँ तो मैंने यहाँ पर एक डायरेक्टरी बनाई, मान लीजिए एस नाम से, और इस डायरेक्टरी के अंदर चली जाती हूँ। यहाँ पर मैं एक डायरेक्टरी बनाती हूँ, मान लीजिए के नाम से, और एक फाइल बनाती हूँ, मान लीजिए जे नाम से। अब मैं इसको विथ परमिशन आपको दिखाना चाहती हूँ, तो कल मैंने आपको बताया था L S space minus L कर दीजिए परमिशन के साथ देखने के लिए। तो आपको दिख रहा है यहाँ पर अगर परमिशन के सबसे स्टार्टिंग पॉइंट पर डैश आ रहा है, इसका मतलब ये क्या है, एक फाइल है, और अगर यहाँ डी लिखा हुआ आ रहा है, इसका मतलब ये क्या है, एक डायरेक्टरी है। तो जो फाइल पर आपको परमिशन मिल रही है वो परमिशन ये है रीड राइट और रीड और रीड के लिए। मैंने आपको बताया था first three set root user के लिए होते हैं, सेकंड थ्री सेट ग्रुप के लिए होते हैं और लास्ट थ्री सेट अदर के लिए होते हैं। तो जब रूट कोई फाइल बना रहा है तो उस पर परमिशन आपको मिल रही है रीड राइट, रीड और रीड की, यानी रूट यूज़र रीड कर सकता है और राइट कर सकता है, ग्रुप ऑनर जो है वो रीड कर सकता है और अदर्स भी उस पर रीड कर सकते हैं। अगर मैं डायरेक्टरी के ऊपर चेक कराऊं तो रूट यूज़र रीड राइट और एग्जीक्यूट कर सकता है, ग्रुप जो है वो रीड और एग्जीक्यूट कर सकता है और अदर जो है वो रीड और एग्जीक्यूट कर सकता है। अब मैं यहाँ पर मान लीजिए मैं एस से पहले बाहर निकलती हूँ। अब मैं एस को फुल परमिशन दे दूँ। कल मैंने आपको परमिशन चेंज करना सिखाया था सी एच मोड से। अगर मैं इसे फुल कंट्रोल देना चाहती हूँ तो कल मैंने आपको बताया था कि रीड की परमिशन फोर होती है, राइट की परमिशन टू होती है, एग्जीक्यूट की परमिशन वन होती है। तो टोटल परमिशन कितनी हुई, सेवन। अगर मैं इस पे सबको फुल कंट्रोल देना चाहती हूँ तो हम चेंज कर सकते हैं सी एच मोड के थ्रू जाके। तो सी एच मोड रूट को भी फुल कंट्रोल दे दिया सेवन, रीड राइट एग्जीक्यूट।
ग्रुप को भी मैंने फुल कंट्रोल दे दिया रीड राइट एग्जीक्यूट, और अदर को भी मैंने फुल कंट्रोल दे दिया रीड राइट एग्जीक्यूट। किसको? एस डायरेक्टरी को। स्पेस दे के लिखेंगे। ये देखिए अब मैं एल एल करती हूँ तो एस डायरेक्टरी आपको ग्रीन कलर से दिख गई, इसका मतलब इसके ऊपर फुल कंट्रोल हो गया। ये देखिए इस पर आपको फुल कंट्रोल दिख रहा है, सबको रीड राइट एग्जीक्यूट सबकी परमिशन मिल चुकी है। अब मैं इस डायरेक्टरी के अंदर जा रही हूँ। मैंने फुल कंट्रोल इसलिए दिया कि एक यूज़र भी जाके इसके अंदर राइट कर सके। जब तक हम परमिशन नहीं देंगे अदर अदर यूज़र्स को, तब तक कोई दूसरा यूज़र इस पर राइट नहीं कर सकता, तो वो क्रिएट भी नहीं कर पाएगा कोई डायरेक्टरी या फाइल। तो मैं यूज़र पे स्विच करती हूँ। S U stands for switch user, पढ़ा चुकी हूँ आपको। आर वन यूज़र से मैंने इस पे लॉगिन किया। ये देखिए अब आप यूज़र से आ गए, डॉलर प्रॉम्प्ट आ गया। डॉलर प्रॉम्प्ट किसके लिए होता है? यूज़र के लिए होता है। तो अब मैं यहाँ पर एक डायरेक्टरी क्रिएट करवा रही हूँ। मान लीजिए P1 नाम की उसने एक डायरेक्टरी बनाई और U1 नाम की उसने एक फाइल बनाई। अब मैं आपको दिखाती हूँ, एल एल के थ्रू भी हम परमिशन चेक कर सकते हैं। जो पहले हमने बनाई थी वो के और जे थी, ये रूट ने बनाया था। के और जे फाइल जो है ये फाइल आपकी रूट ने बनाई थी। इस पे परमिशन देखिए क्या आ रहे हैं, सिर्फ रूट को रीड राइट की ये परमिशन है फाइल के ऊपर और डायरेक्टरी पर रीड राइट एग्जीक्यूट की। बाकी यूज ग्रुप को और अदर को रीड करने की परमिशन है और रीड और एग्जीक्यूट करने की परमिशन है। लेकिन जब यही फाइल और फोल्डर एक यूजर बना रहा है तो आप ध्यान से देखिए परमिशन चेंज हो रही है। रूट जो है इस पे रीड राइट एग्जीक्यूट कर रहा है और यूजर जो ग्रुप है आपका वो भी रीड राइट यानी अदर ग्रुप के जो यूजर्स हैं ग्रुप ऑनर्स के, वो रीड राइट एग्जीक्यूट कर पा रहे हैं और अदर्स इस पर केवल रीड एंड एग्जीक्यूट कर पा रहे हैं। अगर मैं फाइल के ऊपर देखूं तो रीड राइट रीड राइट की परमिशन दो बार है और केवल रीड की परमिशन अदर के लिए। यानी जब रूट कोई फाइल और फोल्डर क्रिएट करेगा तो उस पर अलग परमिशन आ रही है और जब यूज़र कोई फाइल और फोल्डर क्रिएट कर रहा है तो उस पर अलग परमिशन आ रही है। How it is possible, ये मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ, that is umask value. तो मैंने आपको बताया कि रीड की परमिशन फोर होती है, राइट की परमिशन टू होती है, एग्जीक्यूट की परमिशन वन होती है, तो टोटल परमिशन हो गई सेवन। अगर एक फोल्डर पे फुल कंट्रोल आप देना चाहते हैं, अगर एक फोल्डर यानी डायरेक्टरी, अगर एक डायरेक्टरी पर आप फुल परमिशन देना चाहते हैं तो आपके परमिशन की वैल्यू क्या होगी?
परमिशन की वैल्यू होगी ट्रिपल सेवन। रूट को भी फुल कंट्रोल है, ग्रुप ऑनर को भी फुल कंट्रोल है और अदर्स को भी फुल कंट्रोल है। लेकिन जो परमिशन आपको मिल रहा है, ध्यान से सुनिएगा, जो परमिशन आपको मिल रहा है रूट के द्वारा, वो क्या मिल रहा है? रीड राइट एग्जीक्यूट यानी फुल परमिशन मिल रहा है। लेकिन यूज़र को जो ग्रुप और यूज़र को जो, जो मिल रहा है, यानी जो यूज़र हमारा ग्रुप ऑनर हो रहा है उसको जो मिल रहा है वो केवल फाइव मिल रहा है और अदर्स को भी मिल रहा है फाइव। तो माइनस कर दीजिए, फुल कंट्रोल ट्रिपल सेवन है, जबकि मिलने वाला परमिशन, अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो मैं यहाँ आपको दिखा दूं, ये देखिए read and execute, read and execute, तो रूट को रीड राइट एग्जीक्यूट यानी सेवन परमिशन है, लेकिन ग्रुप को रीड एंड एग्जीक्यूट फोर और वन फाइव और फोर और वन फाइव, यानी सेवन फाइव फाइव परमिशन मिल रही है रूट के बनाए फोल्डर के ऊपर, डायरेक्टरी के ऊपर। तो यही वैल्यू मैं इसमें से माइनस कर रही हूँ, यानी हम फिल्टरेशन वैल्यू बता रहे हैं आपको। ट्रिपल सेवन में से सेवन फाइव फाइव माइनस कर दीजिए तो आपकी वैल्यू आएगी zero two two. So zero two two is the value, zero two two is umask value, umask value for root user. Root user की umask value zero two two होती है। ये आपके इंटरव्यू का भी क्वेश्चन है। लेकिन अगर यही अदर यूजर आपके ग्रुप बना रहे हैं, जब मैंने एक आर वन यूजर से लॉगिन करके दिखाया तो आपको क्या वैल्यू मिली डायरेक्टरी के ऊपर? डायरेक्टरी के ऊपर जब कोई other user, root user full control का यूजर है, जैसे विंडोज में आप एडमिनिस्ट्रेटर लेते हो, उसकी वैल्यू बता दी। अदर यूजर जब क्रिएट कर रहा है तो उसको जो परमिशन मिल रही है वो कौन सी परमिशन मिल रही है? फुल कंट्रोल में से हम उसे माइनस करेंगे। यहाँ देखिए, मैंने जब इसी यूजर से इसको क्रिएट किया, ठीक है, यूजर से क्रिएट किया तो आपको यहाँ पे क्या मिल रहा है, ये देखिए P1 user जब यहाँ पर क्रिएट किया तो रीड राइट एग्जीक्यूट की परमिशन मिल रही है रूट को, और ग्रुप को भी मिल रही है, यानी अदर यूजर जो ग्रुप के मेंबर हैं वो रीड राइट एग्जीक्यूट कर पा रहे हैं, यानी सेवन सेवन और लास्ट में अदर को मिल रहा है रीड एंड एग्जीक्यूट, यानी फोर प्लस वन फाइव, तो सेवन सेवन फाइव मिल रहा है अदर यूजर को।
तो जब एक यूज़र एक डायरेक्टरी क्रिएट कर रहा है तो परमिशन चेंज हो जा रही है सेवन सेवन फाइव पर। तो umask value user के लिए क्या कैलकुलेट होगी? ज़ीरो ज़ीरो और टू। ये डिफरेंस पूछा जाता है आपसे कि रूट के लिए umask value क्या होती है और यूज़र के लिए umask value क्या होती है। रूट के लिए होती है ज़ीरो टू टू और अदर यूज़र के लिए होती है ज़ीरो ज़ीरो टू। ये आपकी umask value मैंने कैलकुलेट कराई। ये मैंने डायरेक्टरी के हिसाब से बताया। अगर मैं आपको फाइल्स के ऊपर दिखाऊं तो फाइल्स पर फुल कंट्रोल क्या होता है? केवल रीड और राइट की परमिशन होती है। रीड की परमिशन फोर और राइट की परमिशन टू, यानी सिक्स। सिक्स फुल परमिशन होती है फाइल के ऊपर। तो रूट के लिए मैंने सिक्स लिखा, ग्रुप के लिए सिक्स लिखा, फिर अदर के लिए सिक्स लिखा। और फाइल्स पर परमिशन क्या मिलती है? केवल रीड की परमिशन मिलती है यूज़र को, अदर यूज़र को और अदर्स को। तो यहाँ मिला मेरे को रूट को मिला फुल कंट्रोल रीड और राइट का, लेकिन अदर को केवल रीड की परमिशन मिली। अब मैं ये आपको चेक कराती हूँ, अभी मैंने बना के आपको दिखाया था। ये देखिए जो जे फाइल बन रही है इस पर आपको मिल दिख रहा है कि रूट को हमें यहाँ पर रीड और राइट की परमिशन मिल रही है, ग्रुप को भी आर केवल फोर परमिशन मिली हुई है और अदर को भी केवल रीड की परमिशन are मिली हुई है। तो यही मैं इसमें से माइनस कर रही हूँ, कल भी हम पूरा परमिशन ही पढ़े थे तो आपको इतना क्लियर हो रहा होगा अब। तो सिक्स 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 आपका फुल कंट्रोल है, जिसमें से जो परमिशन मिल रही है वो सिक्स फोर फोर मिल रही है। तो same value zero two two for root है यूजर, रूट यूजर के लिए फाइल के ऊपर भी। और अगर मैं यूजर से करूं तो फुल कंट्रोल में से आप क्या माइनस करोगे, ध्यान से देखिए, जब यूजर बना रहा है फाइल तो आपको उस पर परमिशन मिल रही है रीड राइट, रीड राइट और रीड की, यानी सिक्स सिक्स फोर की। तो इसमें से हम माइनस करेंगे सिक्स सिक्स और फोर, तो ये मिल जाएगा जीरो जीरो और टू। तो सेम वही umask value आ रही है जो हमारी वैल्यू फोल्डर डायरेक्टरी के लिए आ रही थी, ठीक वैसे ही फाइल के लिए भी आ रही है।
तो हमने यहाँ पर कुछ कैलकुलेशंस की जिससे हमें पता चला कि default umask setting zero two two root user के लिए होती है और ज़ीरो ज़ीरो टू रेगुलर user के लिए होती है। पहली ये चीज मिली। umask value एक तरह से फिल्टर वैल्यू है, माइनस कर रहे हो इसका मतलब फिल्टर वैल्यू है। तो क्या फिल्टरेशन करके परमिशन क्या मिलती है? बाय डिफॉल्ट जब हम फाइल क्रिएट करता है कोई रूट यूजर तो उसे 644 की परमिशन मिलती है और जब वो डायरेक्टरी क्रिएट करता है तो 755 की परमिशन मिलती है। यही आपने अभी माइनस किया था, ये देखिए 755 और 644, तो ये आपको परमिशन मिल रही है। अगर हम इसे कहें रीड राइट में एग्जीक्यूट करवाएं तो आप कहोगे कि रीड और राइट की परमिशन मिल रही है, ठीक है, रूट यूजर को, ग्रुप को मिल रही है रीड की परमिशन और अदर को मिल रही है रीड की परमिशन। और 755 जब हम डायरेक्टरी के ऊपर कर रहे हैं तो रीड राइट एग्जीक्यूट मिल रही है यूजर, रूट यूजर को, ग्रुप को मिल रही है रीड एंड एग्जीक्यूट की और अदर को भी मिल रही है रीड एंड एग्जीक्यूट की वैल्यू। तो आपको यहाँ पर ये समझ में आया कि आ, हमारी जो वैल्यू निकलती है तो उससे क्या आपको आ, पता चलता है। umask value by default आपके लॉगिन शेल में डिफाइन होती है, यानी सेटिंग होती है आपके linux के अंदर कि जब रूट कोई फाइल या फोल्डर बनाएगा तो उसे क्या परमिशन मिलेगी या यूजर कोई वैल्यू बनाएगा तो उसे क्या परमिशन मिलेगी। अब हो सकता है कि आपको umask value आप चेंज करना चाहते हो, आप चाहते हो नहीं मुझे ये वैल्यूज नहीं चाहिए, आप अपने हिसाब से वैल्यू चेंज करना चाहते हो। तो umask value अगर आप टेम्परेरी चेंज करना चाहते हैं तो उसकी कमांड होती है umask ट्रिपल सेवन मैंने लिख दिया तो क्या हो जाएगा, मान लीजिए उसको सारी वैल्यूज सारी परमिशंस क्या हो जाएंगी, जीरो हो जाएंगी। मैं करके दिखाती हूँ आपको। मान लीजिए पहले मैं रूट पे चली जाती हूँ क्योंकि umask चेंज करने की परमिशन सिर्फ रूट को होती है। So we have to switch over root. तो मैंने रूट से लॉगिन कर लिया, हैश परमिशन आ गई, ये देखिए। अब यहाँ पर मैंने umask value चेंज किया, umask, अब मान लीजिए मैंने इसकी वैल्यू रख दी ट्रिपल सेवन, ये देखिए। अब मैं यहाँ पर एक डायरेक्टरी बना रही हूँ टी वन, और इस टी वन को हम चेक करते हैं। ये देखिए टी वन को जीरो जीरो, क्योंकि हमने फिल्टरेशन वैल्यू उसकी क्या कर दी, ट्रिपल सेवन कर दी, और ट्रिपल सेवन में से ट्रिपल सेवन माइनस करेंगे, इसका मतलब किसी को कोई परमिशन नहीं है, कोई भी टी वन डायरेक्टरी पर रीड राइट एग्जीक्यूट नहीं कर सकता है। अगर मैं इसकी वैल्यू चेंज करके ट्रिपल ज़ीरो कर दूं तो उसकी वैल्यू umask value अब ज़ीरो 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 हो गई, यानी फुल कंट्रोल सबको मिलेगा। ये भी आप करके देख लीजिए। M K D I R Y one के नाम से मैंने एक फाइल बनाई और ये देखिए अब y1 को फुल कंट्रोल मिल गया क्योंकि मैंने umask value सारी रीड राइट एग्जीक्यूट पूरी दे दी। तो इस तरह से आप टेम्परेरी umask value को चेंज कर सकते हैं। टेम्परेरी का मतलब है रीस्टार्ट करके आएंगे तो ये अपनी डिफ़ॉल्ट सेटिंग के ऊपर आ जाएगी। Umask is very important question for the interview in Linux. आपको पूछा जाता है कि रूट पर क्या वैल्यू है और यूज़र पे क्या वैल्यू है, और वो वैल्यूज़ आपके जो भी आप umask value सेटिंग करेंगे उसके हिसाब से आपका रूट यूज़र जब कोई फाइल या फोल्डर बनाएगा तो उसको परमिशन मिलेगी, या यूज़र कोई फाइल या फोल्डर बनाएगा तो उस पर मिलेगी। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि आपकी जो है आ, क्या परमिशंस मिलने वाली है, ये सेटिंग्स umask के थ्रू सेट किया जा सकता है।